नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने शाओमी रेट्मी वाइवान लाइट पर इंकामिंग कॉल ब्लेक स्क्रीन प्रोब्लेम को सॉल्फ कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर होता किया है आपको कभी इंकामिंग कॉल आ जाते हैं ठीक है तो इंकामिंग कॉल आते वक्त आपको दोस्तों यहाँ पर इंकामिंग कॉल पिक करने का ओप्शन दिखाई देना चाहिए या तो फिर कट करने का ओप्शन दिखाई देना चाहिए ठी को भी incoming call पे black screen का issue हो रहा है तो आप इस वीडियो को पूरा जरू डेख लेना मैं आपको solution बताऊंगा solution को follow कीजिए problem आपका जरू fix हो जागा वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करके bell icon को click जरू करें यहीं आप online पेसा कमाना चाहते हैं यह वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको link मिल जाएगा जाके check out जरू कर लीजिए तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसका solution सबसे पहले तो दोस्तों आप जो है अपने फोन को fast boot कर लिजिए ठीक है अगर इस तरह का कोई भी issue हो रहा है पार बोटन को hold करके रखिए ठीक है डबाया और दोस्तों उसको press करके राखिए कम सी कम 40 20 seconds के लिए आपके phone जो है automatic बंद होके on हो जाएगा ठीक है तो इससे आपको एक fresh restart मिल जागा तो पहले तो आप एक बार restart करके देखिए अगर restart से काम बन जाता है तो ठीक है fast boot से ठीक है अगर fast boot से काम नहीं बनते तो दोस्तों जाईए आपने mobile के setting पर about phone को open करे storage पर जाए खेश डेटा जो दिखाई देरा उसमें click करें और okay कर दीजिए device का खेश डेटा clear करना जरूरी है उसके बाद दोस्तों scroll down करिए यहाँ पर जाए apps पर और उसके बाद manage app पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है phone service को on कर लेना है for stop करके okay करना है और clear data पर इसको भी for stop करके okay करना है clear data पर click करके clear all data करके okay कर देना है उसके बाद यहाँ पर permissions होगा सारे permissions allow कीजिए ठीक है सारे permissions आपको अंदर पर जा जाके allow करना होगा तो जितने वे permission से पुरा allow कर दीजिए थोड़ा सा time आया पर आपको डेना होगा उसके बाद device को restart करें और देखें आपका incoming call black screen problem solve हो चुका होगा ठीक है तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है यहाँ पर problem को solve कर सकते हैं black screen का जो आपके incoming call पर आ रहे हैं ठीक है तो यह दोस्तों आपने mobile के setting पर आपको दोस्तों उपर में यहाँ पर दिखाई डिया रहा होगा update का option ठीक है about phone के अंदर पर तो आपको software update कर लेना है software update करने से दोस्तों यहाँ पर आपका इस तरह का issue जो रहते हैं वह fix हो जाते हैं ठीक है तो यह simple solution आप follow करके देखें पुरा solution आपको करना है इसके बार आपका जो भी issue है वह fix हो जाएगा और दोस्तों अगर आपकी device पर कोई भी bad application से तो आप उनको uninstall करें तो यह सब solution करने के बाद दोस्तों आपका जो black screen का issue है वह 100% solve हो जाएगा ठीक है तो आज के इस वीडियो पर बस इतने वीडियो आचा लगा तो आप वीडियो को like कर सकते हैं इसके related पर अगर आपको कोई भी issue कोई भी problem है तो आप हमें comment section पर comment कर सकते हैं thanks for watching